गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम करेंगे अनुच्छेद लेखन और सभी बच्चे अनुच्छेद किस प्रकार से लिखा जाता है इस बात पर ध्यान देंगे। अनुच्छेद अर्थात कोई भी अनु का अर्थ होता है पीछे और छेद मतलब यानी कि हम जब किसी भी बात के बारे में बताते हैं, अनुच्छेद मतलब संक्षिप्त भी होता है। एक पैराग्राफ लिखा जाता है, अनुच्छेद होता है जिसको हम कहेंगे संक्षिप्त रूप में निबंध को एक तरीके से तैयार कर देना, वो आपका अनुच्छेद लेखन हो जाएगा। एक निबंध होता है बहुत बड़ा, निबंध मतलब बंधा हुआ, जिसमें बहुत सारे विचार बंधे हुए होते हैं और वो एक विराल, विशाल रूप होता है। वही अनुच्छेद आपका संक्षिप्त रूप के अंतर्गत सम्मिलित होता है। तो आज हम बात करेंगे अनुच्छेद की। अनुच्छेद में बेटा हम कह सकते हैं एक ऐसी कला जिसमें किसी विषय पर संक्षेप में हम अपने विचार प्रस्तुत करते हैं, यानी कि संक्षेप में बहुत ही कम शब्दों में हम अपनी बात को जिसमें कह देते हैं वह हमारा होता है अनुच्छेद। कम शब्दों में इसमें हम अपनी बात कहते हैं, जबकि निबंध में बहुत ही विशाल रूप में हमें अपनी बात कहनी होती है, क्योंकि एक प्रश्न बार बार बच्चों के दिमाग में आता है कि मैम कितना लिखना है, कितना लिखना है। अगर अनुच्छेद होता है तो आपको पता होना चाहिए अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखा हो जाता है, इसमें आपको अलग अलग पैराग्राफ नहीं बनाने होते हैं। अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना होता है, आपको अलग अलग अनुच्छेद नहीं बनाने होते हैं उसके लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जब हम निबंध लिखते हैं तो निबंध में हम क्या करते हैं, निबंध जब पूरा बड़ा होता है, एक पूरा एक पेज हमने लिख दिया निबंध के लिए, तो उसमें क्या करेंगे, एक ऊपर हमने अनुच्छेद लिखा, फिर दूसरा हमने कुछ जैसे वो हमने उसकी आठ से दस लाइनें लिख दी, उसके बाद फिर हमने अगला शुरू किया अनुच्छेद, उसमें पाँच से सात लाइनों में हमने दूसरा अनुच्छेद लिखा, फिर हमने तीसरा अनुच्छेद लिख रहे हैं। इस प्रकार से हम अपना निबंध लिख रहे हैं। परंतु बात यहाँ अनुच्छेद लेखन की है तो अनुच्छेद लेखन सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना चाहिए, विषय का अनावश्यक विस्तार ना करें। कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, सभी बच्चे उस पर ध्यान देंगे और उसी के अनुरूप आप अपने आगे के अनुच्छेद लिखेंगे। किस प्रकार से आपको अनुच्छेद लिखना है इस बात पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, क्योंकि अनुच्छेद लिखते समय हमें कुछ मुख्य बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि हम सही वर्णन कर सके, एक अनुच्छेद का सही रूप लिख सके, वो गलत ना करें। कैसे अनुच्छेद लिखा जाएगा और किस प्रकार से हमें लिखना चाहिए, तो कुछ बिंदु मैं आपको बता रही हूँ जिनको आप ध्यान से लिखेंगे।
जैसे आप अनुच्छेद लिख रहे होंगे तो अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना चाहिए, उसमें हमें अलग अलग पैराग्राफ उसके नहीं बनाने होते हैं। तो हम बात कर रहे हैं अनुच्छेद लेखन की। ठीक है? अनुच्छेद लेखन। <clears throat> अनुच्छेद लेखन में अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना चाहिए। सबसे पहली बात मुख्य है, यानी कि उसके लिए अलग अलग पैराग्राफ आपको नहीं बनाने हैं। अनावश्यक विस्तार नहीं करना चाहिए, ठीक है? विषय का अनावश्यक विस्तार भी नहीं होना चाहिए। छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना, यानी कि बहुत ज़्यादा आप विस्तार पे विस्तार करते जा रहे हो, अनावश्यक जो ज़रूरी नहीं है, वो भी आप करे जा रहे हो तो अनावश्यक विस्तार नहीं करना है। तीसरी बात छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना है आपको, ठीक है? छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करें। ये इसको नंबर टू मान लीजिए आप, इसको थ्री मान लीजिए, फोर। भाषा सरल और सुबोध हो। भाषा कैसी होनी चाहिए? भाषा सरल हो, ठीक है? वह सुबोध, यानी कि जो सरल हो, आसान हो, सुबोध हो, जो आसानी से समझी जा सके। भाषा सरल तथा सुबोध हो, इस बात का भी ध्यान रखना है। अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना है। विषय का अनावश्यक विस्तार नहीं करना है। छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना है और भाषा सरल व सुबोध होनी चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि भाषा कोई बहुत भारी भरकम या फिर आपको ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करना है जिसको समझने में किसी भी प्रकार की समस्या आए। तो जो शब्द है वो कैसे होना चाहिए? भाषा सरल और सुबोध हो।
यदि अनुच्छेद लेखन के लिए संकेत बिंदु दिए गए हों तो पहले उन बिंदुओं को समझना चाहिए। समझ रहे हो क्या कह रही हूँ? मैं लिख देती हूँ इस बात को। यदि अनुच्छेद, अगर मैंने कोई बिंदु दिए हैं आपको एग्ज़ाम के लिए तो उन बिंदुओं का प्रयोग करेंगे आप, ठीक है? उनको समझो और फिर उसके अनुसार आप लिखोगे। यदि अनुच्छेद के लिए या अनुच्छेद लेखन के लिए दिए गए हो तो पहले उन बिंदुओं को समझना चाहिए। इस बात का ध्यान रखेंगे सभी बच्चे। अगर मैंने, क्योंकि मैं बहुत बार एग्ज़ाम में जब भी देती हूँ तो किसी ना किसी बच्चे का एक क्वेश्चन आ जाता है, मैम ये जो संकेत बिंदु है, इनका क्या करना है? क्या करना है? क्या मतलब होता है बच्चों? अनुच्छेद के लिए अगर मैंने संकेत बिंदु दिए संकेत होते हैं आपको जब कोई किसी तरफ़ से इंडिकेट किए जा रहे हैं, यानी कि आपको इनके आधार पर आपको पूरा अनुच्छेद अपना लिखना है तो वो कैसे लिखोगे? आपको पता होना चाहिए कि आप संकेत बिंदु अर्थात जो इशारा कर रहे हो, ये जो संकेत बिंदु आपके होंगे, ठीक है? ये संकेत बिंदु जो आपको यह बता रहे हैं कि आपको किधर, किस प्रकार से और किन किन बातों को लेके अपना अनुच्छेद पूरा करना है। ये सारा आपका आता है संकेत बिंदु के थ्रू। उदाहरण के तौर पर मैंने आपको दे दिया प्रदूषण, ठीक है? मैं वहाँ संकेत बिंदु दे रही हूँ वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, भूमि प्रदूषण और भूमि हो गया, वायु हो गया, जल प्रदूषण, ठीक है? इस प्रकार से मैंने आपको चार प्रदूषण के लिए चार संकेत बिंदु दे दिए। तो बच्चों को पता है पहले मुझे प्रदूषण का अर्थ बताना है या फिर मैंने एक, एक और दिया आपको प्रदूषण का अर्थ और अंत में आ, मैंने दे दिया समाधान, ठीक है? प्रदूषण का समाधान। तो बच्चा पहले क्या करेगा, उसका अर्थ बताएगा, फिर उसके जो चार उसके बिंदु हैं चारों को बताएगा कि जल प्रदूषण क्या होता है, कैसे होता है। अंत में वह इन सभी प्रदूषणों से कैसे बच सकते हैं ये बता रहे हैं कि हमें इस प्रकार से इन जो पॉल्यूशन है, जो प्रदूषण है, हमें उससे किस प्रकार से बचना है। तो ये आपके संकेत बिंदुओं के अंतर्गत सम्मिलित होगा। यदि अनुच्छेद के लिए संकेत बिंदु दिए गए हों तो पहले उन बिंदुओं को समझना चाहिए। Is that clear? ये आपका अनुच्छेद लेखन के अंतर्गत ही आता है। तत्पश्चात आपका एक और पॉइंट होएगा, वो होगा विषय। जो भी आपको विषय दिया गया है, जैसे मैंने आपको विषय दे दिया, अभी मैंने प्रदूषण दिया था तो उसी के लिए मैं बोल रही हूँ। अगर मान लीजिए विषय से संबंधित, या आपको अनुच्छेद लिखते समय ध्यान रखने इन पॉइंट्स को, विषय से संबंधित सभी बिंदुओं विषय से संबंधित सभी बिंदुओं को संक्षेप में, यानी कि छोटे में, ठीक है, को संक्षेप में समाहित, यानी कि सबको मिलाना चाहिए, समाहित करना चाहिए, ठीक है। इन सभी बातों का I hope आप सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि कैसे हमको लिखना है अनुच्छेद। विषय से संबंधित सभी बिंदुओं को संक्षेप में समाहित करना चाहिए, यानी कि छोटे छोटे रूप में आपको लिखना है, बहुत बड़े वास्ट में नहीं लिखना है आपको अनुच्छेद को। विषय से संबंधित जितने भी बिंदु हो उसको संक्षेप में लिखिए, उसको बड़े बड़े रूप में आपको नहीं लिखना है। अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना चाहिए। विषय का अनावश्यक विस्तार न करें, छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करें। भाषा सरल व सुबोध होनी चाहिए। इस मैं लिख देती हूँ, सुबोध हो हो होना चाहिए, ये है नहीं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सुबोध हो या फिर मैं दूँ होनी चाहिए, ठीक है, सुबोध होनी चाहिए या सुबोध सुबोध हो, यानी कि बोधगम्य हो अर्थात जिसको समझ सकें, ऐसी भाषा का आपको प्रयोग करना है, किसी अन्य भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे आप। यदि अनुच्छेद के लिए संकेत बिंदु दिए गए हों, ठीक है, यदि अनुच्छेद के लिए संकेत बिंदु दिए गए हों तो पहले उन बिंदुओं को समझना चाहिए। विषय से संबंधित सभी बिंदुओं को संक्षेप में, यानी कि छोटे में, संक्षेप में समाहित करना चाहिए। ओके, तो ये है आपका अनुच्छेद लेखन, जिसमें हम अनुच्छेद से संबंधित कोई भी अनुच्छेद जब लिख रहे होते हैं उसके लिए कुछ छोटे छोटे सब पॉइंट्स की जरूरत होती है, कुछ छोटे छोटे हमें आ, हम बिंदु को ध्यान में रखते हैं और उसके पश्चात हम अपना संपूर्ण अनुच्छेद लिखते हैं। तो आप सभी बच्चों को ध्यान रखना है, अनुच्छेद लिखते हमें लिखते समय हमें ये छह के छह पॉइंट्स अपने माइंड में रखने हैं। अनुच्छेद एक ही अनुच्छेद में लिखना चाहिए। विषय का अनावश्यक विस्तार ना करें, छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करें, भाषा सरल व सुबोध हो। यदि अनुच्छेद के लिए संकेत बिंदु दिए गए हों तो पहले उन बिंदुओं को समझना चाहिए। विषय से संबंधित सभी बिंदुओं को संक्षेप में समाहित करना चाहिए, पर आप एक ही पैराग्राफ में लिखेंगे, उसके अलावा किसी अन्य पैराग्राफ में आप अपने अनुच्छेद को नहीं लिखोगे। आइए अब हम चलते हैं अनुच्छेद पर। आ, कुछ बातें यहाँ पे आपको दे रखी है अनुच्छेद से के विषय में, तो मैं चाहूंगी आप सभी बच्चे इन बातों को भी समझें और उसके बाद हम अपने एग्जाम्पल्स कर लेंगे कोई भी, क्योंकि ऑलरेडी आप कर चुके हो, लेकिन कमियां रह जाती हैं बार बार अनुच्छेद में, इसीलिए मैं आपको अनुच्छेद बता रही हूँ किस प्रकार से आपको लिखते समय ध्यान रखना है। अनुच्छेद लेखन ठीक है बेटा, एक तो पहली बात अगर हम बात करें अनुच्छेद लेखन का अर्थ क्या है, सबसे पहले मैं आप, आपको ये डिक्लेयर करती हूँ। पहले अनुच्छेद निबंध का एक छोटा रूप होता है, अगर समझना चाहो तो। निबंध एक बड़ा रूप है, अनुच्छेद निबंध का ही एक छोटा रूप होता है। अनुच्छेद लेखन का अर्थ है किसी विषय से संबंधित विचारों या भावों को सीमित अर्थात कम शब्दों में प्रकट करना, है ना। कोई भी हमें टॉपिक मिल जाता है किसी भी विषय से संबंधित जो विचार है या भाव है उनको सीमित शब्दों में, सीमित शब्दों में आप बचाओगे किसी भी विषय से संबंधित भावों और विचारों को सीमित शब्दों में अर्थात कम शब्दों में प्रकट करना अनुच्छेद कहलाता है। तो अब हम बात करते हैं अनुच्छेद की। अनुच्छेद लेखन एक ऐसी कला है जिसमें किसी विषय पर संक्षेप में हम अपने विचार व्यक्त किए जाते हैं। उन अच्छे अनुच्छेद में मूल विषय को ही केंद्र में रखकर अपने विचारों को संतुलित ढंग से कम से कम शब्दों में व्यक्त किया जाता है। वह यह स्वयं में स्वतंत्र और पूर्ण रचना होती है। इसमें विषय से संबंधित सभी बिंदुओं को सम्मिलित किया जाना चाहिए। अनुच्छेद में कम शब्दों में अधिक लिखने का प्रयास होना चाहिए। अनुच्छेद में अनावश्यक प्रसंग या उदाहरण नहीं देने चाहिए। दोबारा से मैं इस बात को पढ़ रही हूँ, सभी बच्चे ध्यान देंगे कि मैं क्या पढ़ा है। सिर्फ बुक को पढ़ना ही एक वो नहीं है, समझना है अनुच्छेद के विषय में क्या बात हो रही है। अनुच्छेद लेखन एक ऐसी कला है जिसमें किसी विषय पर संक्षेप में, फिर मैं बोल रही हूँ बहुत ही छोटे रूप में, संक्षेप में अपने विचार व्यक्त किए जाते हैं। अच्छे अनुच्छेद में मूल विषय को ही केंद्र में रखकर अपने विचारों को संतुलित ढंग से, क्या मतलब इस लाइन का, जो भी आपका टॉपिक है जैसे प्रदूषण, तो प्रदूषण को अपने माइंड में रखना है आपको, उसी के इर्द गिर्द आपका संपूर्ण अनुच्छेद होना चाहिए। केंद्र में रखकर अपने विचारों को संतुलित, यानी कि कोई ऐसा ना हो कि एक नेगेटिव पॉइंट उसका बहुत ज्यादा खींच रहे हो, ठीक है, और सकारात्मक जो उसका प्रभाव वो कम ले रहे हो, ऐसा ना हो। संतुलित ढंग से कम से कम शब्दों में व्यक्त किया जाता है। यह स्वयं में स्वतंत्र होना चाहिए और पूर्ण रचना होती है, ठीक है, स्वयं में स्वतंत्र और पूर्ण रचना होती है। इसमें विषय से संबंधित सभी विषयों को, इसमें विषय से संबंधित सभी विषयों को सम्मिलित किया जाना चाहिए। अनुच्छेद में कम शब्दों में अधिक लिखने का प्रयास होना चाहिए। क्या कह रहे हैं? अनुच्छेद में कम शब्दों में अधिक लिखने का, शब्द कम हो लेकिन हम बात अपनी ज्यादा कह दे, कम शब्दों में अधिक लिखने का प्रयास होना चाहिए। अनुच्छेद में अनावश्यक प्रसंग या उदाहरण नहीं देना चाहिए। अनावश्यक, जो आवश्यक ना हो ऐसे प्रसंग या उदाहरण नहीं देने चाहिए। नंबर एक, अनुच्छेद लेखन में विचारों का क्रमबद्ध विकास किया जाना चाहिए। अनुच्छेद लेखन में विचारों का क्रमबद्ध यानी कि क्रम के अनुसार विचार हमें प्रस्तुत करने हैं।
जिस बारे में आप बात ऊपर कर चुके हो, उसी से संबंधित नीचे पैराग्राफ में आप करोगे, फिर उससे संबंधित उसी से नीचे पैराग्राफ में। ऐसा ना हो, ऊपर कुछ और कह रहे हो, जब नीचे पहुँच रहे हो, बिल्कुल उसी के अपोजिट कुछ और कहने लगे। ऐसा ना हो, आपको ध्यान रखना है, क्रम के अनुसार होनी चाहिए, क्रमबद्ध होनी चाहिए आपके विचार। ठीक है? अनुच्छेद लेखन में विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों के शब्द अनुसार, स्तर अनुसार अनुच्छेद लेखन सबसे पहले क्रमबद्ध होने चाहिए। अनुच्छेद लेखन में विद्यार्थियों के स्तर अनुसार अर्थात जो स्तर है, अर्थात जो आपकी अभी जिस क्लास में आप पढ़ रहे हो, फॉर एग्जाम्पल बच्चा अगर थर्ड क्लास में है, फोर्थ में है, फिफ्थ में है, सिक्स्थ में, सेवेंथ में, एट्थ में, जो भी क्लास में बच्चा होता है, हम उसी के स्तर के अनुसार उसको टॉपिक दिए जाते हैं, यानी कि विषय दिए जाते हैं, और उन्हीं से अनुसार बच्चा अपने विचार प्रस्तुत करता है। तो अनुच्छेद लेखन में विद्यार्थियों के स्तर अनुसार शब्द की सीमा होनी चाहिए। अर्थात छोटा बच्चा है तो हम उसको बोल देते हैं फोर्टी से फिफ्टी मिनट्स में शब्दों में लिखो, फोर्टी से फिफ्टी आपको चालीस से पचास शब्दों में व्यक्त करना है। थोड़ी सी बड़ी क्लास होगी, हम बोलेंगे चलो पचास से सत्तर शब्दों में या पचास से अस्सी में व्यक्त करो, फिर अस्सी से सौ शब्द ले आएँगे, फिर सौ से एक सौ बीस ले आएँगे, फिर एक सौ तीस या फिर डेढ़ सौ तक भी हम बोल देते हैं कि सौ से एक सौ पचास, सौ शब्दों से एक सौ पचास शब्दों तक का अनुच्छेद आपको लिखना है। हम ये बात कह देते हैं, ठीक है। अनुच्छेद की भाषा सरल, स्पष्ट एवं रोचक होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए उसकी भाषा अनुच्छेद की? सरल हो, ठीक है, स्पष्ट हो, बहुत ही क्लियर हो, सरल, स्पष्ट एवं रोचक होनी चाहिए। इसमें शुरू से अंत तक भावों, विचारों में सहज प्रवाह होना चाहिए। शुरू से लेके अंत तक अपने भावों और विचारों में सहज प्रवाह, यानी कि सहजता से प्रवाह हो, ऐसा होना चाहिए। जो कुछ भी कहा जाए वह स्पष्ट तथा रोचक होना चाहिए, ठीक है। शुरू से अंत तक भाव और विचारों में सहज प्रवाह होना चाहिए। जो कुछ भी कहा जाए वह स्पष्ट तथा रोचक हो। नैनो टेक्नोलॉजी का बड़ा सा संसार विज्ञान और प्रौद्योगिकी में आए। देखो ये तो सिर्फ मैं अभी पढ़ने लग गई। जो कुछ भी कहा जाए वह स्पष्ट और रोचक होना चाहिए और अंत से शुरू तक भाव और विचारों में सहज प्रवाह होना चाहिए। इनकी सरलता से ऐसा न लगे कि कुछ भी बीच में बिना वजह आपने लिख दिया, ऐसा ना हो जिसे आपने शुरू में लिखा है उसी से संबंधी आप बाद में लिख रहे हो, फिर उसके बाद में उसके बाद में लिख रहे हो। बेटा इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है जब भी आप कोई अनुच्छेद लिखेंगे। तो आइए उदाहरण देखते हैं हम कुछ। वैसे तो आपने ऑलरेडी बहुत सारे एग्जाम्पल किए हुए हैं, तो मैं कुछ एक दो एग्जाम्पल ले लेती हूँ, क्योंकि मेरा मेन मोटिव आपको अनुच्छेद लेखन किस प्रकार से लिखा जाता है ये आपको बताना है। एग्जाम्पल्स तो आप कर सकते हो, अब एक, एक दो एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। आइए बात करते हैं नैनो टेक्नोलॉजी का बड़ा सा संसार।
नैनो टेक्नोलॉजी का बड़ा सा संसार विज्ञान और प्रौद्योगिकी में आए दिन नई नई शाखाएँ जुड़ रही है। नैनो टेक्नोलॉजी इसी क्रम में एक नया नाम है। नैनो टेक्नोलॉजी के माध्यम से पदार्थ की संरचना को नैनो स्केल पर बदलना संभव होता है। क्या लिखा है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी। ठीक है? जो अभी हमारी साइंस और टेक्नोलॉजी है, उसमें आए दिन कुछ ना कुछ जुड़ रहा है। नैनो टेक्नोलॉजी भी इसी क्रम में एक नया नाम है, नैनो। नैनो कार आपने सुना था। टेक्नोलॉजी के माध्यम से पदार्थ की संरचना को नैनो स्केल यानी कि छोटे स्केल पर बदलना संभव होता है। भविष्य में ऐसा कोई क्षेत्र नहीं होगा जो नैनो टेक्नोलॉजी का प्रयोग नहीं करेगा। आपने देखा है बहुत से बड़े से बड़े छोटी से छोटी छोटी चिप डाल दी जाती है नैनो। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि नैनो टेक्नोलॉजी 21वीं सदी को बदलकर रख देगी। इसके फ़ायदे को देखते हुए पूरे विश्व में इसे एक विषय के रूप में अपनाया जा रहा है। नैनो टेक्नोलॉजी तकनीकी रक्षा, सैन्य सामग्री निर्माण, टेक्नो, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऊर्जा, चिकित्सा, कृषि, टेक्सटाइल आदि क्षेत्रों में रोज़गार के अच्छे अवसर प्रदान करती है। नैनो तकनीक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग टोक्यो विज्ञान विश्वविद्यालय के प्रोफेसर नोरियो तनिगुची ने किया था। ठीक है? विश्वविद्यालय के प्रोफेसर नोरियो तनिगुची ने किया। 1980 में इसकी परिभाषा एरिक ड्रेक्सर ने दी। उन जिन्होंने नैनो स्केल के विज्ञान और यंत्रों को लोकप्रिय बनाया। एक नैनोमीटर मीटर का सौ करोड़वा भाग है। तो ये तो बात थी केवल नैनो की। अब इससे संबंधित हमें और भी अनुच्छेद देखते हैं। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। भारत देश विश्व गुरु। भारत देश की गरिमा विश्व भर में प्रसिद्ध है। हमारे देश ने विश्व को महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, चरक, महात्मा बुद्ध जैसे ओजस्वी व्यक्ति दिए हैं। भारत ने विश्व में अपनी संस्कृति, योग, ज्ञान, आयुर्वेद, विभिन्न प्रकार की कलाओं अर्थात हर क्षेत्र में अपना लोहा मनवाया है। यहाँ हर प्रांत के लोग मिलजुल कर रहते हैं। अनेकता में एकता का उदाहरण यदि कहीं है तो केवल भारत में। जिस प्रकार एक गुरु अपने शिष्यों को एक रूप में देखता है, वैसे ही भारत में भी अनेक प्रकार की भाषा बोलने वाले लोग एक ही जगह मिलजुल कर रहते हैं। भारत की एकता, अखंडता, वन, वनस्पति, ध्यान, वचन बद्धता वचनबद्धता, तपस्या, आस्था।
श्रद्धा व अतिथि भाव व्यक्ति को झुकने पर मजबूर कर देते हैं या मजबूर करते हैं। इसी के साथ आज भारत की प्रत्येक क्षेत्र में तरक्की को देखकर अमेरिका जैसे शक्तिशाली देश ने बाकी सभी देशों को नजरअंदाज कर भारत के साथ हाथ मिलाया। यही नहीं, वर्ष 2010 में भारत में राष्ट्रमंडल खेलों का सफल आयोजन और उसमें प्राप्त उपलब्धियों से यह साबित हो जाता है कि भारत विश्व गुरु बनने में सक्षम है। भारत सभी से मित्रता का व्यवहार करता है और वसुदेव कुटुंबकम का विचार रखता है। वही है देश, वही माटी, वही साहस, वैसा ही ज्ञान, वही है शांति, वही है शक्ति, वही है हम आर्य संतान। तो ये तो केवल मैंने एक आपको छोटा सा उदाहरण देकर बताया। मैं आशा करूँगी सभी बच्चों से कि आप अपनी बुक में दिए गए प्रत्येक अनुच्छेद की प्रैक्टिस ज़रूर करें। और बेटा, आपको कोई भी अनुच्छेद ऐसा दिया जा सकता है जो जिसके बारे में आप अपने विचार प्रस्तुत कर सके। जैसे उदाहरण के तौर लिखा है, भारत देश विश्व गुरु। विश्व गुरु मतलब अर्थात क्या कहा गया है यहाँ पे, किस प्रकार से विश्व गुरु कहा गया है भारत देश को, यानी कि विश्व का जो गुरु है, तो इसमें ऐसा क्या था? तो भारत की देखो एकता, अखंडता जिसको तोड़ नहीं सकते, वन, वनस्पति, ध्यान, वचनबद्धता, तपस्या, आस्था, श्रद्धा, अतिथि भाव विश्व को झुकने पर मजबूर करते हैं। ये सारे कारण बता रहे हैं हम जिसके कारण हमारा देश विश्व गुरु के नाम से जाना जा सकता है। ठीक है, वसुदेव कुटुंबकम का विचार रखता है। भारत सभी से मित्रता का व्यवहार करता है और वसुदेव वसुधैव कुटुंबकम का विचार रखता है, यानी कि जो संपूर्ण वसुधैव है, पूरी जो वसुधा है, धरती पर जो लोग हैं वो कोई कुटुंब के समान है। ठीक है, संपूर्ण धरती, संपूर्ण जो आसपास का हमारे वातावरण है, वसुदेव कुटुंबकम का विचार अपनाता है। एक कुटुंब के समान है हमारी पूरा भारत। वसुदेव कुटुंबकम का विचार रखता है। वही है देश, वही माटी, वही साहस, वैसा ही ज्ञान, वही है शांति, वही है शक्ति, वही है हम आर्य संतान। ठीक है, और अब सभी बच्चे प्रैक्टिस करें अनुच्छेद के लिए। आप सभी को अपनी बुक में, मैं बता रही हूँ आपको करना क्या है, आपको अपनी बुक खोलनी है, बुक में आपको अभ्यास कार्य दिए गए होंगे। अभ्यास कार्य में आप अपनी अपनी बुकों में देखेंगे, ठीक है, आपकी बुक में कौन कौन से दे रखे हैं, तो आपकी बुक में जो आप लोगों ने ऑलरेडी पहले कर रखे हों वो ना करके उससे अलग आपको करने हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे मेरे यहाँ पे है मेरी पहले रेल यात्रा आपने की है और शायद आपको एग्ज़ाम में भी मिड टर्म में शायद किसी को मिला भी हो। जैसे मेरी छुट्टी मौज मस्ती का दिन, समय का सदुपयोग, विज्ञान के क्षेत्र में भारत के बढ़ते कदम। एक ये सबसे एक अलग टॉपिक आपके लिए समय शायद हो सकता है। तो आपको एक ऐसा टॉपिक लेना है अपने अभ्यास में से जो आपने पहले ना किया हो और आप उसके ऊपर लिखेंगे अपने विचार। ओके? तो सभी बच्चे प्रैक्टिस करना शुरू कर दें और अच्छे से तैयारी करें अपने अनुच्छेद लेखन की। धन्यवाद।